नमस्कार, मैं हूं चेतना शर्मा आपके साथ और आप देखना शुरू कर चुके हैं Samvad भारत का भारत के लिए। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं उदयपुर जिले की सलूंबर विधानसभा सीट की, जहां पर उपचुनाव कई मायनों में खास नजर आ रहा है और इसके परिणाम राज्य की राजनीति पर गहरा प्रभाव भी डालेंगे। तो चलिए बताते हैं आपको सारे विश्लेषण के जरिए रणनीतियां क्या-क्या रहेंगी बीजेपी की। सलूंबर विधानसभा सीट पर उपचुनाव की आवश्यकता इसलिए पड़ी क्योंकि यहाँ के बीजेपी विधायक अमृत लाल मीणा का हाल ही में निधन हो गया था। उन्होंने 2023 के विधानसभा चुनाव में लगातार तीसरी बार जीत दर्ज की थी। ये सीट उदयपुर जिले की आठ सीटों में से एक थी, जिसे आदिवासी मतदाताओं की अधिकता के चलते एसटी आरक्षित घोषित किया गया। और इतिहास की बात करें तो ये सीट कांग्रेस का गढ़ मानी जाती थी, लेकिन पिछले एक दशक में बीजेपी ने यहाँ मजबूत पकड़ बना रखी है। जातिगत समीकरण और इसके मायने अगर देखें तो सलूंबर विधानसभा क्षेत्र में करीब 60% मतदाता आदिवासी समुदाय से हैं। ऐसे में जातीय समीकरण चुनावी परिणाम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। जहां एक और बीजेपी ने अपनी पकड़ मजबूत करने के लिए आदिवासी समुदाय को साधने के प्रयास किए हैं, वहीं दूसरी ओर कांग्रेस और हाल ही में उभरी भारत आदिवासी पार्टी ने भी अपनी रणनीतियां अलग तरीके से तैयार की हैं। बीजेपी की चुनावी रणनीति की हम बात करें तो इन उपचुनाव में अमृतलाल मीणा की पत्नी शांता देवी को उम्मीदवार उन्होंने बनाया है, तो सहानुभूति का फैक्टर यहां बीजेपी के लिए बड़ा लाभदायक हो सकता है। इसके अलावा बीजेपी ने वरिष्ठ नेता हेमंत मीणा को मैदान में सक्रिय रखा है ताकि एसटी वोटों में बिखराव ना हो। बीजेपी ने आदिवासी वोटों के साथ साथ 40% गैर आदिवासी वोटों को भी एकजुट करने की कोशिश की है। और सबसे बड़ी बात, डॉक्टर Kirodi Lal Meena का भी इस क्षेत्र में प्रभाव है। वो जब राजपा के प्रमुख थे तब उन्होंने आदिवासी इलाकों में अच्छा समर्थन पाया था। ऐसे में बीजेपी ने उनकी सक्रियता से क्षेत्र में अपने पक्ष में माहौल बनाने की पूरी पूरी कोशिशें की हैं। अब बाप की अगर हम बात करें तो भारत आदिवासी पार्टी भी पिछले कुछ सालों से बहुत तेजी से उभरी है इन इलाकों में। उनके उम्मीदवार अनिल कटारा और जितेश कटारा ने बीजेपी और कांग्रेस के सामने कई सारी चुनौतियां खड़ी तो की हैं, लेकिन बाप के आंतरिक विवादों के कारण पार्टी को नुकसान उठाना पड़ सकता है, जिससे बीजेपी को फायदा भी मिल सकता है। अगर हम कांग्रेस की बात करें तो इस क्षेत्र में पहले काफी मजबूत हुआ करती थी और अब फिर से पकड़ पाना मजबूती को खांडे की धार साबित हो रहा है। रघुवीर मीणा, ताराचंद मीणा के माध्यम से समर्थन पाने की कोशिशें तो की गई हैं, लेकिन इनका प्रभाव अब उतना असरदार नहीं दिख रहा। अंदरूनी सूत्रों की माने तो कांग्रेस के कुछ नेता बाप के प्रभाव को रोकने के लिए अंदर खाने बीजेपी को समर्थन भी दे सकते हैं। अब भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौड़ बड़ी तेजी से अ, सलूंबर में अभियान संभाल रहे हैं, मोर्चा संभाल रखे हैं, चुनावी प्रचार प्रसार कर रहे हैं। हाल ही में भजनलाल जी ने भी एक गोपनीय बैठक की थी और चुनावी रणनीतियां बनाई थी और बीजेपी के कई विधायक भी आदिवासी क्षेत्रों में प्रचार अभियान चला रहे हैं, जिससे पार्टी को समर्थन मिले और उनकी पृष्ठभूमि मजबूत हो।
अब सलूंबर विधानसभा उपचुनाव में मुख्य मुकाबला बीजेपी की शांता देवी और बाप के जितेश कटारा के बीच दिखाई दे रहा है। कांग्रेस की उम्मीदवार रेशमा मीणा तीसरे स्थान पर संघर्ष करते हुए दिखाई दे रही हैं। हालांकि बीजेपी के पक्ष में सहानुभूति और पार्टी के मजबूत प्रचार रणनीति से शांता देवी को बढ़त मिलने की पूरी पूरी संभावनाएं नजर आ रही हैं। लेकिन ये उपचुनाव केवल एक सीट का मामला नहीं है, बल्कि राजस्थान के राजनीतिक समीकरणों का एक आईना भी है। जाति समीकरण, पार्टी रणनीतियां और नेताओं का व्यक्तिगत प्रभाव सभी मिलाकर चुनाव के परिणाम को प्रभावित करते हैं। अब देखना वाकई में दिलचस्प होगा कि क्या बीजेपी अपनी पकड़ बनाए रखेगी या फिर सलूंबर कोई और तस्वीर आपके सामने पेश करेगा। आप बताइए क्या है आपकी राय इस मुद्दे पर, लिखिएगा जरूर। और अगर आप आते हैं सलूंबर विधानसभा क्षेत्र से तो बताइएगा कि वहां क्या चल रहा है, आप क्या सोचते हैं और क्या होने वाली है राजनीतिक तस्वीर भविष्य में। सब कुछ लिख डालिएगा कमेंट बॉक्स में। कैसा लगा वीडियो बताना न भूलेगा और ऐसे और वीडियोस के लिए देखते रहिए Samvad भारत का, भारत के लिए। नमस्कार।
बोरिंग वीडियोस को नेक्स्ट लेवल पे ले जाना चाहते हो, लेकिन कैसे? कंफ्यूज मत हो। MIMS presenting certificate course in video editing. यहाँ सीखो प्रो एडिटिंग के सब सीक्रेट्स, ट्रांजैक्शन से लेकर इफेक्ट्स तक। चाहे YouTube वीडियोस हो या इंस्टाग्राम रील्स, इस कोर्स के बाद तुम्हारे वीडियोस बनेंगे टोटल शो स्टॉपर। इंडस्ट्री के एक्सपर्ट से ट्रेनिंग लो, अपने एडिटिंग स्किल्स को सुपरचार्ज करो और अपना कंटेंट गेम बढ़ाओ। तो अभी एनरोल करो certificate course in video editing में और बनो वीडियो के एडिटिंग मास्टर।